हलवाई लोग कैसे दानेदार बेसन के लड्डू बनाते हैं और महीनों भर स्टोर करके रखते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। तो उसी तरीके का आज मैं बेसन के लड्डू बनाना बताऊँगी और सही क्वांटिटी में कितना घी लेना है, कितना बेसन लेना है, कितना चीनी लेना है, जिससे कि ये दानेदार हलवाइयों जैसा बेसन का लड्डू बन करके तैयार हो। Hey guys, welcome back to my channel. आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। यहाँ पर गाइस सबसे पहले हमें मेजरमेंट पे ध्यान देना है, यानी हमें जिस कटोरी से या कप से नाप रहे हैं तो कप से या कटोरी से नाप रहे हैं। एक कटोरी या कप सेलेक्ट कर ले और उसी कटोरी का डेढ़ कटोरी हम यहाँ लेंगे बेसन, यानी मैंने डेढ़ कटोरी बेसन लिया है। वज़न में ये है 200 ग्राम बेसन और घी यहाँ 100 ग्राम है। तो इस मेजरमेंट का ध्यान ज़रूर रखिएगा। अब हम गैस ऑन करके गैस को लो टू मीडियम पे ऑन करेंगे। अब यहाँ पर हम सबसे पहले इसमें तीन चम्मच भर के घी डालेंगे। तीन चम्मच डाल करके इस दस मिनट के लिए हमें चलाते हुए इसे भूनना है लो टू मीडियम फ्लेम पर। गाइस, हम घी को एक साथ नहीं डालेंगे, हम थोड़ा थोड़ा करके घी को डालेंगे। कई बार क्या होता है, घी ज़्यादा हो जाता है और बेसन कम पड़ जाता है, जिसके कारण हमारा परफेक्ट बेसन का लड्डू नहीं बन पाता है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। दस मिनट भूनने के बाद इसमें दो चम्मच मैंने घी और डाल दिया है। अब दो चम्मच घी डाल करके हमें पाँच मिनट इसे भूनना है। इसकी भुनाई लगातार होती रहेगी। गैस का फ्लेम इस वक्त मैंने लो कर दिया है। अब लो फ्लेम पर इसे हमें भूनना है पाँच मिनट के लिए। अब पाँच मिनट भूनने के बाद मैं यहाँ पर एक चम्मच मैंने घी और डाल दिया है। अब इसे चलाते हुए हमें और भूनना है। गाइस, जैसे जैसे बेसन भूनता जाएगा तो ये घी छोड़ने लगेगा। आप सब देख सकते हैं कि कलर पहले बेसन का कैसा था और अब कैसा है। ये बेसन के लड्डू बहुत पेशेंस के साथ बनाया जाता है, यानी इसे भूनने में टाइम लगता है। इसे लो फ्लेम पर आराम से भूनने देना है जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन बिल्कुल नहीं हो जाता है, तब तक हमें इसकी भुनाई करते रहना है। अब यहाँ पर देख लीजिए इसका कलर काफ़ी चेंज हो चुका है और धीरे धीरे ये घी छोड़ने लगा है। तो जो भी बचा कटोरी में घी है, अब सारा घी इसमें डाल देना है। अब ये घी छोड़ेगा और देखेंगे आप सब कि ये ढीला पड़ जाएगा बिल्कुल। और देखिए थोड़ी देर भुनाई करने के बाद ये घी छोड़ने लगा है। अब बेसन काफ़ी हद तक भुन चुका है, ये देख लीजिए बेसन पहले कैसा था और भूनते भूनते कैसा हो गया है। इसने सारा घी छोड़ दिया है, यानी बेसन जो है परफेक्ट भुन चुका है और बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब यहाँ पर मैं एक ट्रिक अपनाने वाली हूँ, वो है हलवाइयों जैसा जो हलवाई करते हैं और जिससे कि उनके दानेदार बेसन के लड्डू बनकर के तैयार होते हैं और खाने में बहुत टेस्टी होते हैं, वो है पानी। तो थोड़ा सा दो चार चम्मच के करीब हमें एक कटोरी में पानी लेना है।
और इस तरीके से हमें थोड़ा सा एक चम्मच हाथों पर लेना है और बेसन के ऊपर से छिड़काव करना है। एक मिनट के लिए हम पानी छिड़कने के बाद भुनाई करेंगे, फिर उसके बाद एक चम्मच और हम छिड़काव करेंगे बेसन के ऊपर से, फिर से एक मिनट हम भुनाई करेंगे और फिर से एक चम्मच और छिड़केंगे पानी। तो इस तरीके से देखेंगे तो ऊपर बबल से आ जाते हैं, यानी हमारा बेसन भुन चुका है। तो तीन बार, चार बार इस तरीके से हम बेसन के ऊपर पानी छिड़काव करेंगे। ज़्यादा पानी मत डालिएगा, आधा या एक चम्मच एक बारी में हमें डालना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर मैंने येलो फूड कलर एक पिंच डाल दिया है, आप चाहे तो डाल सकते हैं या इसकी जगह पर कलर अगर नहीं है तो हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच हल्दी डाल देंगे तो उससे भी पीला कलर आ जाता है। मेरे पास कलर था तो मैंने डाल दिया है। अब एक दो मिनट बेसन को भूनने के बाद मैंने थाली में निकाल दिया है, ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक बेसन ठंडा होता है तब तक हम तगार बना लेते हैं, यानी चीनी का बूरा बना लेते हैं। तो उसी कढ़ाई को मैंने ले लिया है और जिस कटोरी से मैंने बेसन को नापा था उसी कटोरी से एक कटोरी मैंने चीनी ले लिया है। इस बात का ध्यान रखिएगा, जिस कटोरी से हमें बेसन नापना है उसी कटोरी से हमें चीनी को भी नापना है। तो एक कटोरी भर के चीनी ले लिया है और यहाँ पर उसी कटोरी से आधी कटोरी हम पानी डाल देंगे और गैस का फ्लेम लो करके लो फ्लेम पर चीनी को पहले हम घोल लेंगे अच्छे से। चीनी जब घुल जाएगी तो गैस का फ्लेम हाई कर देंगे। हाई फ्लेम पर हम तगार को बना लेंगे।
तो चीनी को अच्छे से घोल लिया है और ये काफ़ी हद तक घुल चुकी है, बिल्कुल थोड़ा बहुत रह गया है। तो अब गैस का फ्लेम मैंने हाई कर दिया है चीनी के घुलने के बाद और ये देखिए इस तरीके से झाग बन गया है चीनी में और ये कढ़ाई छोड़ने लगा है गाइस। तो ये देखिए ये काफ़ी हद तक गाढ़ा हो चुका है। जब ये इस तरीके से बबल गाढ़ा सा बनने लगे और कढ़ाई छोड़ने लगे तब समझिए हमारा तगार बन चुका है, यानी बूरा बन चुका है। अब इसे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और नीचे उतार लेंगे और इस तरीके से कुछ एक दो
मिनट चलाएँगे तो तगार हमारा बन करके तैयार हो जाएगा। और ये जो ढोका ढोका सा रह जा रहा है, इससे डरिए नहीं, कोई बात नहीं, इसे हम मिक्सी में या खलबट्टे में डाल करके कूट करके बारीक कर लेंगे और ये आसानी से बारीक हो जाता है और इसे छन्नी से छान लेंगे। और इस तरीके से छान लेने के बाद चीनी का तगार पूरा मैंने डाल दिया है और इसे अच्छे से अब मल लेना है, यानी मिक्स कर लेना है। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इस तरीके से इसके लड्डू तैयार कर लूँगी। अपने हिसाब से बड़ा या छोटा लड्डू बना करके तैयार कर सकते हैं, तो मैं मीडियम साइज़ का लड्डू बना करके तैयार कर लूँगी। इसी तरीके से मैं सभी लड्डू अपने बेसन के बना करके तैयार कर लूँगी। और ये देखिए हलवाइयों जैसा बेसन का लड्डू बन करके मेरा तैयार हो गया है। तो इस फेस्टिवल, इस दिवाली के लिए हलवाइयों जैसा danedar besan के लड्डू बनकर के तैयार हैं। ज़रूर इस फेस्टिवल बनाइएगा और ये बिल्कुल गारंटी है मेरी कि महीनों चलेगा। एयर टाइट कंटेनर में भर के रख दीजिए और एक बार बनाइए, महीनों भर खाइए इसे।
बस कुछ बातों का ध्यान रखिएगा कि बेसन को हमें अच्छे से भूनना है और लो फ्लेम पर भूनना है। तगार भी हमें टाइट बनाना है, बिल्कुल उसमें नमी नहीं होनी चाहिए, तो आपके बेसन के लड्डू महीनों ख़राब नहीं होंगे। तो ये देखिए danedar besan के लड्डू हमारे हलवाइयों जैसे बन करके तैयार हो गए हैं। तो गाइस Halwai style बेसन के danedar laddu की recipe आप सबको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, यानी कल के वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।